हमने पिछले क्लास पर दो मोडल देखा था प्लाज्मा मेंब्रेन के पहला मोडल था सेंडबिच मोडल जिसको ट्राइड लेमलार मोडल भी बोलते हैं डैनियाली और डैप्शन के द्वारा दिया गया था दूसरा मोडल हमने देखा था यूनिट मेंब्रेन मोडल जो रुबर्टशन के द्वारा दिया गया था आज हम लोग इस क्लास में तिसरा मोडल परेंगे जिसका नाम है फ्लूड मोजाइक मोडल और यह प्लाज्मा मेंब्रेन के सारे कैरेक्टर को फॉलो करता है इसलिए वा मोजाइक मोडल यह वाइडली एक्सेप्टेड है फ्लूड मोजाइक मोडल जो है सिंकर और निकॉल्सन के दोरा दिया गया है सिंकर और निकॉल्सन प्लाजमा मेंब्रेन का मोडर साथ आपको नहीं पता तो आप इसलिए वीडियो में आप जाकर देख सकते हैं कि प्लाजमा मेंब्रेन क्या होता है सेल का एक आउटर लेयर है यह प्लाजमा मेंब्रेन मैंने पिछे वीडियो में साथ चीज बताया हुआ है तो आए शुरू करते हैं सिंगर और निकोल्सन के दोरा यह फ्लूड मुझा एक मोडल दिया गया था इनके दोरा बताया गया कि प्लाजमा मेंब्रेन जो है प्लाजमा मेंब्रेन इज मेड़ पॉफ इज मेड़ पॉफ प्रोटीण एंड एंड फॉस्फो लिपीड रहा हुआ है कि प्रोटीन क्या होते हैं कैसे होते हैं और फोस्पोलीपीड़ इसका structure कुछ ऐसा होता है ये phospholipid का ये head है और ये tail part है head जो है hydro philic होते हैं और tail hydrophobic hydro phobic hydro means water philic means lover hydrophilic means water lover होता है head और tail hydrophobic water heater होता है या अपने से water को pass out करने देगा head but tail जो है water को pass out नहीं करने देगा ये है phospholipid protein globular होता है इनके तो रहाँ पता है कि protein दो टाइपस होते है there are two types of protein present in plasma membrane that is intrinsic protein intrinsic protein or extrinsic protein extrinsic protein are on the outer side या hydrophilic head के outer side में पाय जाता है क्वाद हमने model बनाएंगे हम लोग देखेंगे intrinsic protein outer side में पाय जाता है intrinsic protein बीच में कहीं पे धसा हुआ रहता है ऐसे पाय जाएगा और extrinsic protein head के upper side में पाय जाएगा यह दो तरह के protein होते हैं extrinsic protein और intrinsic protein extrinsic protein are on the outer side and this protein are attached to phospholipid head phospholipid head and attachment is so loosely बहुत ही loose attach रहता है यह head के साथ protein का extrinsic protein का and intrinsic protein and partially or completely या तो थोड़ा सा अंदर रहेगा या पुरा completely इसके अंदर हसा हुआ रहता है phospholipid by layer के form में हम लोग देखते हैं अभी model के इसका कैसा है जैसा कि आप देख रहे हैं यह phospholipid है यह head है यह tail है यह सब phospholipid है उपर भी है और नीचे भी है phospholipid और इसमें यह globular protein है globular means round circular protein यह देख रहे है यह protein है इसमें कहीं कहीं बीच में देख रहे है extrinsic protein बोलते है extrinsic protein और यह phospholipid का दो layer देख रहे हैं एक नीचे है एक उपर है तो इसलिए इसको bilayer बोला है था phospholipid bilayer phospholipid bilayer और जैसा कि हमने बताया कि यह head जो है hydrophilic होते हैं hydrophilic और यह tail hydrophobic होते है ठीक है यह हमने लिख दे रहा हूं hydrophobic hydrophobic मतलाब यह head hydrophilic है मतलाब अगर कोई substance है यहाँ पे suppose this is water soluble substance कौन है water soluble water soluble अगर substance है तो यह आकर head तक ही रुख जाएगा और tail को cross नहीं करता है क्यों क्योंकि यह tail hydrophobic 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 है क्योंकि यह hydrophobic है यह tail और यह head hydrophilic है अगर अगर fat soluble substance है अगर fat soluble अगर fat soluble substance cross क्रोस करेंगे ठीक है सिंगर और Nicholson के द्वारा कुछ extra information भी दिया गया था पिछले मेंब्रेन मोडल unit membrane model में पढ़ा था कि extra information के द्वार्शन के द्वारा दिवी दिया था उन्होंने बताया कि plasma membrane का जो थीकनेस होता है या दोगा आप लोगो 75-100 लेकिन इनके द्वारा बताया गया pore size pore size इन्होंने बताया pore size pore size pore size 7 to 10 इन्हों होता है यह भी plasma membrane का arrangement है ऐसा ही होता है यह dynamic nature का भी होता है देख रहे होंगे phospholipid और protein का ratio भी अलगे लगे आप इतना दूर का देखे protein का मात्रा कुछ और ही तो यह plasma membrane के सारे character को follow होता है और यहां जो है variable होता है protein और phospholipid का ratio यहां भी देख रहे है protein और phospholipid का ratio variable है है जैसे आप यहां ले लिजे आप इतने में ले लिजे देखिए protein कितने है protein आप देखेंगे तो एक दो एक यहां पर एक रहेगा protein एक दो तीन चार पांच छे है protein लेकिन phospholipid देखिए एक दो तीन चार पांच है यह variable है ratio protein और phospholipid का तो यह plasma membrane के सारे character को follow करता है इसलिए यह widely accepted है देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्नेवाद फिर मिलते हैं आप से next listen जरको दोन आप लाई फिर Green झाल झाल